नमस्कार, मैं मुरली मनोहर गोस्वामी आप सभी का डिजिट क्लासेज में स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग अध्ययन करेंगे रेखा के प्रकार, Types of Lines. सबसे पहला लाइन सरल रेखा, Straight Line. Straight Line को हम लोग इस तरीके से खींच सकते हैं। इस लाइन के दोनों किनारों में एरो मार्क लगा हुआ रहेगा। दूसरा लाइन है समानांतर रेखा, Parallel Line. Parallel Line को हम लोग इस तरीके से दिखाएंगे। इसमें दो लाइन है और दोनों लाइन में, दोनों लाइन के दोनों किनारों पर एरो मार्क लगा हुआ रहेगा। Parallel Line का मतलब होता है कि यह लाइन और यह लाइन बराबर दूरी पर स्थित है। यदि हम इस पॉइंट्स और इस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस नापें और इस पॉइंट्स और इस पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस नापें, दोनों डिस्टेंस आपस में बराबर होगा, क्योंकि यह दोनों लाइन आपस में पैरेलल है, समांतर है। तीसरा है वक्र रेखा, Curved Line. Curved Line को हम लोग इस तरीका से दर्शाएंगे। चौथा रेखाखंड, Line segment. Line segment को हम लोग इस लाइन के द्वारा दर्शाएंगे। Line segment में कोई भी एरो मार्क नहीं लगा हुआ रहेगा। किरण, किरण को हम इस आकृति के द्वारा दर्शाएंगे। किरण में केवल एक किनारा पर एरो मार्क रहता है, जबकि दूसरे किनारा पर एरो मार्क नहीं होगा। लंब रेखा, लंब रेखा को हम लोग इस प्रकार दर्शाएंगे। इस रेखा के ऊपर यह रेखा लंब है, अर्थात यह एंगल 90 डिग्री का होगा और यह भी एंगल 90 डिग्री का होगा। लंब रेखा को हम लोग Perpendicular Line अंग्रेजी में कहते हैं। इसके बाद देखें प्रतिच्छेदी रेखा, जिसे हम लोग अंग्रेजी में Intersecting Line कहते हैं। इसे इस प्रकार हम लोग दर्शाते हैं। यहाँ दोनों लाइन एक दूसरे को कट कर रही है इस पॉइंट्स पर। इस तरह से यदि दो रेखाएं आपस में कटती है तब हम लोग इसे प्रतिच्छेदी रेखा कहते हैं।
आठवां रेखा है क्षैतिज रेखा। इस तरीका से जो रेखा खींची हुई रहती है यह क्षैतिज रेखा है, जिसे अंग्रेजी में हम लोग Horizontal Line कहते हैं। और नौवां नंबर में है Vertical Line, उदग्र रेखा। उदग्र रेखा को हम लोग इस तरीका से दर्शाते हैं। यह लाइन बिल्कुल सीधा खड़ा रहता है। आप इन सभी रेखाओं को अच्छे ढंग से समझ गए होंगे। मैं आशा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। आप सभी को वीडियो देखने के लिए मेनी मेनी thanks. जय हिंद।